हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका अपने चैनल पर और मैं परमिंदर स्वागत करती हूँ आप सभी का अपने यूट्यूब एक और नए व्लॉग में। हम्म, तो ये भाई चाय वगैरह के थोड़े से बर्तन थे, बस नहा के आई थी, वो साफ़ करने लगी हूँ। ब्रेकफास्ट में हमने <laughs> चाय के साथ ही ब्रेड वगैरह ले लिया था क्योंकि छुट्टी है, आज ऊधम सिंह जयंती है तो उसके उपलक्ष्य में छुट्टी है। तो लंच में देखते हैं क्या बनाएंगे। वैसे तो आज छुट्टी है और ईशांत ने बोला है कि कढ़ी चावल बना लो चटपटे से और तीखे से। ईशांत को ना क्या ही बताऊं, कढ़ी चावल ना बहुत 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 पसंद है। तो चलो फिर कढ़ी चावल बनाने की ही तैयारी करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले तो वही है कि जो भी ये ताम झाम है हमारा, लहसुन, प्याज, मिर्ची, अदरक सभी के सबको छील के काट पीट के <laughs> तैयार कर लेंगे, है ना। तो ये प्याज छील लिए मैंने और लहसुन की ले लेंगे। मैंने मतलब पूरा एक ही बंडल सा ले लिया लहसुन का। तो ये सारा के सारा कढ़ी में जाएगा क्योंकि कढ़ी में लहसुन सबसे ज़्यादा पड़ता है, है ना, डलता है। तो ये देखिए मैं इसमें ये काफ़ी सारा लहसुन डालने वाली हूँ। और ईशांत को कढ़ी में भाई ये इतना ताम झाम पसंद नहीं है <laughs> और इसको ना ज़्यादा अच्छी तो ना वही कढ़ी लगती है जिसमें ज़्यादा ताम झाम यानी कि मेथी वगैरह, लहसुन, जीरा ये चीज़ें ना हो। तो तो ये देखिए, और ईशांत आ गया था, कितनी देर लगेगी कढ़ी बनने में, चावल बनने में। तो मैं क्या पहले तो सबसे पहले अदरक लेके आ <laughs> और फिर बताती हूँ। तो ईशांत मुझे अदरक दे के चला गया वापस से। कढ़ी भी भई ऐसे ही हर कोई बना लेता है, बिल्कुल सिंपल तरीका है कढ़ी बनाने का भी। तो ये ब्रेड के पैकेट में ना ये नीचे गिर गई थी मिर्चें ईशांत से, उसने ब्रेड के पैकेट में ही डाल दी, तो उसमें से मैंने ये मिर्चें निकाली थी, तो थोड़ी कम थी तो थोड़ी लूँगी मैं उस कपड़े में से। मैं मतलब मिर्चें ना धो के सुखा के इनकी डंठल वगैरह तोड़ के ऐसे रख देती हूँ, तो ये ख़राब नहीं होती। और ये ले ली भाई मिर्चें क्योंकि ईशांत को तीखा ही पसंद है और हमें भी, तो चटपटी सी तीखी सी कढ़ी बनाएंगे आज।
और मैंने इनको काटा नहीं और इसमें मतलब मैं इनको पीस लूँगी, चॉप कर लूँगी। चॉपर तो दूसरा भी है, पर ये मेरे को ज़्यादा ठीक लगता है, इसमें अच्छे से हो जाता है और इजी। तो ये देखिए कितना बारीक बारीक हो गया। तो ये तो हमारा हो गया इधर तैयार। और आज सबसे बड़ा सबसे मेन काम है कि बर्तन कम से कम गंदे करेंगे, ठीक है। किचन में जब हम काम करते हैं तो बर्तन बहुत गंदे हो जाते हैं। आज सबसे कम बर्तन गंदे करने हैं। ये देखिए दूध का पतीला मैंने खाली किया था और इसमें ऐसे ही ये बेसन डाल के घोल दिया। दूध का तो चल जाता है और दूध निकाल दिया छोटे बर्तन में, क्योंकि मेरे को ये खाली करना था शाम के दूध के लिए <laughs> तो इसलिए मैंने अभी खाली कर लिया। और जो कढ़ी में बेसन डलेगा वो भी इसी पतीले में ही मिक्स कर लिया अभी साथ के साथ। और ये तल देंगे पकौड़ियाँ। ये देखिए मस्त वाली। तो कढ़ी में ये पकौड़ियाँ हों तो ही अच्छी लगती है कढ़ी। और आ, क्या बोलते हैं, Pakodakadhi <laughs> तभी अच्छी लगती है। तो एक पूर मैंने इसमें से निकाल दिया और ये दूसरा है, कुछ ही शांत ऐसे ही खा लेगा। ये देखिए, और मैंने इसमें कोई भी मतलब सोडा, बेकिंग सोडा नहीं डाला। जो भी फालतू का तेल था वो निकाल लिया और जो भी पकौड़ियाँ बनाई थी उनमें डाल दिया पानी। मैं हमेशा ऐसे ही बनाती हूँ। और दूसरी साइड मैंने सारे मसाले ले लिए। और ये हरी मिर्च, ये हरी मिर्च में ना बीच में चीरा लगा के सूखी मिर्च की जगह हम ये वाली मिर्च लेंगे हरी। ये बहुत टेस्टी लगती है कढ़ी में सूखी की बजाय, ये ज़्यादा अच्छी लगती है। कभी इस्तेमाल करके देखना आप सभी भी, इनका टेस्ट अलग ही आता है। और ये वैसी हो जाएंगी काली अभी तेल में पक पक के। तो इसमें भाई फिर मसाला इधर मैंने ये तैयार कर लिया, काली मिर्च, जीरा, हींग और मेथी काफ़ी सारी। मुझे कढ़ी में मेथी बहुत पसंद है, वैसे तो खाई नहीं जाती तो कढ़ी में मेथी खाई जाती है। तो ये मैं सारी इसमें डाल दूँगी। मिर्चें हमारी काली हो चुकी हैं ये देखिए, और इनका टेस्ट बहुत अच्छा आता है।
काली हो गई हैं बिल्कुल। और इसको तुरंत ही ढक देंगे ताकि जो भी इसकी खुशबू मेथी की है वो अंदर ही रहे और ऐसे ही इसमें ये मसाला डाल देंगे, क्योंकि मेरे एक हाथ में कैमरा है तो एक हाथ से ही कर रही, इसको भी ऐसे ढक देंगे ताकि जो भी इसका धुआँ है वो अंदर ही रुके, खुशबू वगैरह मेथी की। तो ये देखिए अच्छे से मसाला भुन जाएगा और इधर दूसरी साइड फिर मतलब बेसन वगैरह तैयार कर लूँगी जब तक ये भुनता रहेगा अच्छी तरह से। तो ये लेंगे हम दही। ये देखिए कितनी परफेक्ट दही जमी है भाई, चाहे चक्कू के साथ काट लो, इतनी अच्छी दही बनी हुई है। तो जो फालतू है वो दही हम इसमें से निकाल देंगे और बाकी में ये ब्लेंडर चला लेंगे। दही बिल्कुल मुलायम मुलायम क्या एक सरी सी हो जाएगी, लम्स नहीं रहेंगे इसमें। और फिर डाल देंगे इसमें। इसमें से मैंने पकौड़ियाँ बनाई हैं साइड में ना, जब मैं पकौड़ी के लिए निकाल रही थी वो लाइनें उससे हो गई हैं पतीले में, और ये मैंने इसमें डाल दिया। और यही छोटा एक पतीला इसमें उसका डाल देंगे पानी का, छोटा सा पतीला है ये <laughs> क्यूटू पाई सा, क्यूटू सा पतीला <laughs> जिसमें से मैंने दही लिया और पानी डाल लिया। इधर मसाला बिल्कुल तैयार है, क्योंकि इसमें ये काफ़ी सारी ना वो है मेथी वगैरह, जीरा वगैरह, तब ये थोड़ा काला आपको नज़र आया। और ये देखिए जी, तो इस तरह से हम कढ़ी बनाते हैं और अच्छी बनती है। ऊपर मैंने थोड़ी सी मेथी भी डाल दी इसमें। तो ये कढ़ी बनके तैयार हो चुकी है। कैमरे में इसका कलर कुछ और नज़र आया, वैसे नज़र कुछ और आ रहा था। तो कैमरे में कई बार जो होता है वो नहीं दिखता, तो इसका कलर ये नहीं था, दूसरा था। तो साथ के साथ इसमें यानी पक गई है थोड़ी बहुत, तो नमक मिर्च देख लेते हैं, क्योंकि अगर नमक मिर्च ना सही हो ना तो फिर टेस्ट नहीं आता, खाने वाले को मज़ा ही नहीं आता, मुझे तो बिल्कुल भी नहीं आता। इसलिए नमक मिर्च पहले ही चेक कर लेंगे। और थोड़ा सा नमक कम था वो मैंने डाल ही दिया था। तो अब साथ के साथ सल्फ पे जो भी कुछ गिरा है थोड़ा बहुत जो भी है उसको कर देते हैं साफ़। और इस तरह हमारी चटपटी कढ़ी तैयार हो जाती है बनके।
गैस साफ़ करने के बाद और फिर देखते हैं चावल कैसे बनाने हैं, उबाल के बनाने हैं या फिर तड़के वाले बनाने हैं। वैसे मेरा मन है उबाल के बनाने का, देखते हैं क्या रहेगा। अभी दूसरी साइड हम रख देंगे चावल। सोच लो <laughs> कैसे बनाना है, मैं सोच रही हूँ और सोच लिया था उबाल के ही चावल बनाएंगे। तो चावल डाल देते हैं। जैसा कि मैंने कहा था ना, बर्तन कम से कम गंदे करेंगे, मैंने उसी में जिसमें कढ़ी वाला घोल बनाया था ना, उसी में ही चावल बनना रख दिए थे। और लास्ट में फिर भाई ये पकौड़ियाँ डाल दी थी। कई बार हम करते हैं कि ना, कढ़ी जैसे ही तड़कते हैं उसमें ये पकौड़े भी छोड़ देते हैं, तो फिर जब तक कढ़ी पकती है ना, उसमें पड़े पड़े ये जो पकौड़े होते हैं ना, ये बहुत सख्त हो जाते हैं, जो कि बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगते। तो बाद में ही डालिए जब भी आप कढ़ी में पकौड़े डालेंगे। और ये देखिए चावल बन गए थे, कढ़ी बन गई थी और ईशांत के लिए कढ़ी चावल <laughs> की प्लेट लग गई है, तो उसको दे देती हूँ सबसे पहले। और ये मक्खन ऊपर से गर्मा गर्म कढ़ी चावल और मक्खन।